हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप आप सभी लोग ठीक होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके Assignment submission की Last Date के बारे में। बहुत सारे स्टूडेंट्स का कहना है कि Assignment submission की जो Last Date है वो 30 अप्रैल के बाद आगे Extend होगी या नहीं होगी, और अगर Extend होगी तो कितने दिनों के लिए Extend होगी और इसका नोटिस कब आएगा। तो दोस्तों आइए बिना देरी करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि आप जानते हैं कि आपके Assignment submission की Last Date 30 अप्रैल है जून 2024 एग्ज़ाम के लिए। ऐसे में आपके Assignment submission की जो Last Date है इसे आगे भी Extend किया जाएगा। मैंने अपनी लास्ट वीडियो में बताया था कि आपके Assignment submission की Last Date क्यों Extend होगी। इसके मैंने कई रीज़न दिए थे, जैसे कि बहुत सारे स्टूडेंट्स ने अभी एडमिशन लिया है सेमेस्टर बेस्ड या सर्टिफिकेट बेस्ड प्रोग्राम में, तो उनके लिए तो उनके लिए उन स्टूडेंट्स के लिए IGNOU जो है Last Date Extend करेगा और Last Date सभी स्टूडेंट्स के लिए Extend की जाती है। साथ के साथ अभी आपके बहुत सारे क्वेश्चन पेपर भी अपडेट नहीं हुए हैं और आपके जो प्रोजेक्ट है वो भी 31 मई तक सबमिट होंगे। आपके एग्ज़ाम फॉर्म भी अभी भरे जा रहे हैं, इसलिए आपके Assignment की जो Last Date है उसे Extend किया जाएगा और ये जो Last Date है इसे 15 मई तक Extend किया जाएगा। साथ के साथ इसका जो नोटिस है वो 1 या 2 तारीख तक रिलीज़ कर दिया जाए, क्योंकि नोटिस जो है वो तुरंत अपडेट नहीं किया जाता है। जो Notification है वो 1 तारीख की इवनिंग तक या 2 तारीख को ये नोटिस जो है वो वेबसाइट पर अपडेट कर दिया जाएगा। बाकी IGNOU ने, IGNOU का जो एक स्टडी सेंटर है, स्टडी सेंटर है हंसराज कॉलेज, यहाँ
यहाँ पर आप देख रहे हैं हंसराज कॉलेज IGNOU का एक स्टडी सेंटर है जिसका स्टडी सेंटर कोड है उनतीस जीरो बावन। यहाँ पर बताया गया है जितने भी स्टूडेंट्स यहाँ पर अपना Assignment सबमिट करने जा रहे हैं जून 2024 एग्ज़ाम के लिए, तो आप 15 मई 2024 तक अपने Assignment यहाँ पर सबमिट करवा सकते हैं। यहाँ पर स्टडी सेंटर ऑनलाइन अपने Assignment सबमिट कर रहा है गूगल ड्राइव के थ्रू, तो यहाँ पर अपने Assignment आप 15 मई तक सबमिट करवा सकते हैं। ये जो Last Date थी पहले 30 अप्रैल तक थी, पर यहाँ पर स्टडी सेंटर ने बताया कि 15 मई तक आप Assignment सबमिट करवा सकते हैं। यानी कि IGNOU जो है अपने Assignment submission की जो Last Date है उसे 15 मई तक Extend करेगा। आप थोड़ा सा वेट करें, 1 तारीख या 2 तारीख तक ये नोटिस आ जाएगा। बाकी जो आपके Assignment submission की Last Date है उसे 100% 15 मई तक Extend किया जाएगा, क्योंकि अभी स्टडी सेंटर ने ये नोटिस निकाला है। बाकी IGNOU की ऑफिशियल वेबसाइट पर भी जल्दी ये नोटिस अपडेट कर दिया जाएगा। तो दोस्तों आई होप आपको समझ आ गया होगा। अगर आपके Assignment अभी नहीं बने तो आप 15 मई तक आप 15 मई तक अपने Assignment बना सकते हैं, क्योंकि ये जो Last Date है इसे 15 मई तक और आगे Extend किया जाएगा। इसका नोटिस भी जल्दी रिलीज़ कर दिया जाएगा। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।